आपका दोस्त आपके चैनल Team Siksha में आपका स्वागत करता है। आज 6 जून है। आज के Current Affairs अपडेट्स देखते हैं। आज कल के वीडियो में मैंने क्वेश्चन ऑफ द डे पूछा था, कौन सा शहर विश्व आर्थिक मंच के इक्यावनवें वार्षिक शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा? इसका सही जवाब है डावोस। डावोस जो है वो स्विट्ज़रलैंड का एक शहर है जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम 51 की मेजबानी करेगा। आइए आज के क्वेश्चन से शुरू करते हैं। विश्व पर्यावरण दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? इसका सही जवाब है सी 5 जून। 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। इस दिन विश्व पर्यावरण दिवस जो है 5 जून 1974 से शुरू हुआ था। इस दिन इसलिए मनाया जाता है ताकि दुनिया के लोगों को प्रकृति और उसके प्राकृतिक संसाधनों को बचाने के लिए जागरूक करने के लिए, जैसे नदियों को लोग गंदा कर देते हैं, नदियों को गंदा ना करें, कहीं भी आप गंदगी कर देते हैं, इतने पॉल्यूशन चल रहे हैं, गाड़ी में से लोग अपना गाड़ी का ऑयल फिल्टर नहीं चेंज करते, वो सब भी एक पॉल्यूशन होता है। तो उस चीज़ों को बचाने के लिए इससे क्या हो रहा है, पूरे वर्ल्ड में प्रदूषण बढ़ रहा है और ग्लोबल वार्मिंग बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, इसलिए विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाना शुरू किया गया था। 5 जून 1974 से प्रत्येक साल 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत ने अंतर्राष्ट्रीय वैक्सीन गठबंधन गावी को कितने मिलियन डॉलर की मदद देने का फैसला किया है? इसका सही जवाब है ए 15 मिलियन डॉलर। भारत ने अंतर्राष्ट्रीय वैक्सीन गठबंधन को 15 मिलियन डॉलर की मदद देने का फैसला लिया है। ये समिट ऑनलाइन हुआ था जिसमें 50 से अधिक देशों ने बिजनेस लीड, ब्रिटेन की एजेंसियां, सिविल सोसाइटी, सरकार के मंत्रियों ने भी भाग लिया था। इस समिति का मकसद क्या था कि अंतर्राष्ट्रीय टीका गठबंधन गावी के लिए 7.4 अरब डॉलर एकत्रित करना, आने वाली पीढ़ियों को टीके के जरिए सुरक्षित करना। ये कोरोना महामारी जो पूरे विश्व में फैला हुआ है उसके टीके की रोकथाम के लिए, उसको बनाने में जो फंड वंड है उसके लिए शुरू किया है। भारत ने इसमें 15 मिलियन डॉलर देने की मदद का फैसला लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल में ही बॉलीवुड के किस प्रसिद्ध निर्माता एवं निर्देशक का तिरानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है? इसका सही जवाब है बी बासु चटर्जी। बासु चटर्जी का तिरानवे वर्ष की उम्र में वो एक प्रसिद्ध निर्माता और निर्देशक थे जिनका निधन हो गया है।
इनका जन्म 10 जनवरी 1930 में अजमेर में हुआ था। Basu Chatterjee family drama film बनाते थे, जैसे उन्होंने क्योंकि कुछ प्रसिद्ध फिल्में जैसे चमेली की शादी, खट्टा मीठा, रजनीगंधा जैसे आदि फिल्मों में अपना जादू बिखेरा है। उनकी फिल्में अधिकतर मध्यम वर्ग परिवारों पर आधारित रहती थी। उन्हें 2007 में आईफा ने लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से भी नवाजा था। बासुदा साल उन्नीस सौ उनसठ, 1969 से लेके साल 2011 तक फिल्मों के निर्देशन में सक्रिय रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के किस निजी सचिव को वॉशिंगटन में विश्व बैंक के कार्यकारी निदेशक का वरिष्ठ सलाहकार नियुक्त किया गया है? इसका सही जवाब है ए राजीव टोपनो। राजीव टोपनो उन्नीस सौ छियानवे बैच के गुजरात कैडर के आईएएस ऑफिसर, भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारी थे। उनका विश्व बैंक में तीन साल का कार्यकाल होगा। गुजरात कैडर के वो प्रशासनिक अधिकारी जिन्होंने 2009 में ही प्रधानमंत्री कार्यालय में उप सचिव के रूप में शामिल हुए थे। उस समय मनमोहन सर, मनमोहन सिंह की दूसरा कार्यकाल चल रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने हाल में ही वीज़ा शर्तों के उल्लंघन मामले में 2550 विदेशी तबलीगी जमातियों को कितने वर्ष तक भारत में आने पर प्रतिबंध लगा दिया है? इसका सही जवाब है सी 10 साल। 10 साल के लिए विदेशी तबलीगी जमातियों को वीज़ा शर्तों के उल्लंघन के मामलों में 2550 विदेश को 10 साल के लिए बैन कर दिया गया है। यह आदेश गृह मंत्रालय द्वारा जारी किया गया है। वर्तमान में भारत के गृह मंत्री अमित शाह जी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल में ही भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन के बीच की बातचीत के बाद कितने समझौतों पर हस्ताक्षर हुए हैं? इसका सही जवाब है ए सात समझौतों पर। ये जो समझौते थे, जैसे इसमें दो मुख्य समझौते थे, जैसे हिंद महासागर में चीन के बढ़ते प्रभाव को रोकने के लिए भारत और ऑस्ट्रेलिया ने एक दूसरे सैन्य अड्डों का इस्तेमाल करने के लिए एक अहम समझौता किया है तथा विश्व स्वास्थ्य संगठन में सुधार जैसे मामलों पर भी बातचीत की है। और भी जैसे समझौते थे, जैसे उसमें आपका स्वास्थ्य सेवा, कारोबार, रक्षा क्षेत्र सहित द्विपक्षीय संबंधों के विविध आयामों को और मजबूत बनाने पर चर्चा की गई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्विटर ने गूगल के किस पूर्व मुख्य वित्तीय अधिकारी सीएफओ चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर को अपने बोर्ड का नया अध्यक्ष नियुक्त किया है? इसका सही जवाब है डी पैट्रिक पिचेट। पैट्रिक पिचेट को ट्विटर ने अपने वित्तीय अधिकारी को नया बोर्ड अध्यक्ष नियुक्त किया है। उन्होंने 2008 में से 2015 तक गूगल में मुख्य वित्तीय अधिकारी चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर के रूप में काम किया है। वे वर्तमान में जो ट्विटर में आमोद क्रिस्टोनिया की जगह लेंगे। पैट्रिक पिचेट साल 2017 में ट्विटर के निर्देशक मंडल में शामिल हुए और 2018 के अंत से एक प्रमुख स्वतंत्र निर्देशक हो गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने पर्यावरण क्षेत्रों में सहयोग पर भारत और किस देश के बीच समझौता ज्ञापन को हाल में ही मंजूरी दी है? इसका सही जवाब है भूटान। यह समझौता दोनों देशों में कानून और कानूनी प्रावधानों पर ध्यान रखते हुए लिया गया है। इसमें पारस्परिक एक दूसरे देशों को लाभ का भी रहेगा कि दोनों देशों को पर्यावरण में लाभ हो, संरक्षण हो, और ये एक दीर्घकालीन सहयोग स्थापित करने के लिए यह समझौता किया गया है। ये जिस समझौते पर हस्ताक्षर जिस दिन होगा उसी दिन से ये 10 वर्षों की अवधि के लिए लागू हो जाएगा। इसमें दोनों देशों के सभी निजी कंपनियां, सरकारी संगठनों, दोनों दोनों और, और अनुसंधान संस्थानों को भी प्रोत्साहित करने के लिए ये किया गया है। आइए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विश्व पर्यावरण दिवस 2020 की थीम निम्न में से क्या है? इसका सही जवाब है बी जैव विविधता। प्रत्येक साल विश्व पर्यावरण दिवस फ्रेंड्स मनाया जाता है। इस बार का विश्व पर्यावरण दिवस पर्यावरण दिवस का थीम जो था जैव विविधता सेलिब्रेट बायोडाइवर्सिटी था। इस थीम के जरिए यह संदेश दिया जा रहा था कि मानव जो है जीवन के अस्तित्व के लिए बेहद आवश्यक है प्राकृतिक संतुलन। इसमें मानव को जैविक विविधता संरक्षण एवं प्राकृतिक संतुलन रखना होगा मानव के जीवन के अस्तित्व के लिए। जैव विविधता को बनाए रखने के लिए हम हमारे लिए यह महत्वपूर्ण है कि हम धरती के पर्यावरण को बनाए रखें, हम धरती को पॉल्यूटेड ना करें, कहीं भी गंदगी ना करें, वाटर पॉल्यूशन, हर पॉल्यूशन से हर बचाएं। ओजोन लेयर भी उसी से प्रभावित हो रही है।
आइए नेक्स्ट क्वेश्चन, सरकारी उर्वरक कंपनी नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड ने हाल में ही किसे कंपनी के अध्यक्ष और प्रबंध निर्देशक पद का अतिरिक्त प्रभार दिया है? इसका सही जवाब है वीरेंद्र नाथ दत्त को। वीरेंद्र नाथ दत्त को सरकारी उर्वरक कंपनी नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड में कंपनी के अध्यक्ष और प्रबंध निर्देशक पद का अतिरिक्त भार दिया गया है। इनके पास 35 साल का अनुभव है फ्रेंड्स। ये इससे पहले गेल के भी कार्यकारी निर्देशक रह चुके हैं। वे वे वहाँ कारपोरेट रणनीति और योजना के अलावा कंपनी के देश भर में विपणन कारोबार के प्रभारी भी थे। वे महानगर गैस लिमिटेड मुंबई के बोर्ड में निर्देशक भी रह चुके हैं। वीरेंद्र नाथ दत्त उर्वरक उपयोगों के अलावा गेल, इंडिया, ओएनजीसी जैसे बड़े कंपनियों में काम कर चुके हैं। आइए आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, भारतीय रेलवे ने यात्रियों को ट्रेन में यात्रा करने के लिए किस ऐप को रखना अनिवार्य कर दिया गया है? इस क्वेश्चन का आंसर फ्रेंड्स आप हमें कमेंट बॉक्स में दें। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। आपके शेयर करने से, लाइक करने से हमें और मोटिवेशन मिलता है। Thank you.